नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज जो विधी में आपको बताने जारी हूं इस विधी के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है लोगों के मन में विचार आ जाते हैं कि अगर आप किसी को वश्में करना चाहते हो या उसे सम्मोहित करना हो तो उनसे मिलना जरूरी होता है उनको खिलाना पिलाना पड़ता है लेकिन नहीं आज जो उपाय में आपको बताने जा रही हूं उस उपाय के माध्यम से आप बिना मिले बिना कुछ खिलाये पिलाये आप किसी भी लड़की को अपने वश्में कर सकते हैं चाहे वह किसी की कोर्ण में क्यों न रहती हो उस पर वश्रीकरन आप आसानी से कर सकते हैं इस विदी के लिए जो आवश्यक सामगरी होगी वो मैं आपको बताती हूं तो आपको जरूरत है थोड़े से जल की एक कलस में आप थोड़ा सा जल ले जी हैं दोस्तों थोड़ा सा जल ले इसने जल लेने के बाद आप उसको अपने पास रख ले फिर ले आप एक दिया इस दिये में तेल डालकर आप इस दिये को जला ले एक चीज का ध्यान आप जब इस उपाय को करते हैं तो आपके मन में श्रधा होनी चाहिए उस लड़की का नाम होना चाहिए उसके साथ ही आप ये सोचकर बैठिए कि वो इस दुनिया के किसी भी कोने में हैं तो ये उपाय करने के बाद वो आपको जरूर हासिल हो जाएगी क्योंकि कहा जाता है कि मन में श्रधा भावना होने से उपाय की जो शक्ती होती है वो और भी ज्यादा बढ़ जाती है तो आप कलश ले और कलश के अंदर ले जल सुबह उठें जल्दी से नहाए और नहाने के बाद जो जल है उसको लेकर साप सा आसन लगा कर वहां पर बैठ जाए और वहां ब आप 11 बार उस इस्त्री का ध्यान करें जिसको आप वश्मे करना चाहते हैं उसका नाम लेते समय मंत्र का उच्चारण करते हुए 11 बार उस पानी को पिए 11 बार आपने मंत्र का जाब किया और साथ ही साथ आपने इस लोटे से पानी पिना है जी हां हर बार आपने इस लोट पढ़ा और इस्त्री का नाम लिया और जल पिया ऐसा कर लेने से आपकी जो समझ्षया है वो दूर हो जाएगी और वो इस्त्री आपके वश्च में हो जाएगी तो चलिए और साथ ही आपको बताती हूं वो मंत्र और वो मंत्र है ओम काम देवाय रंजनी स्वाहा जी हां एक इस मंत्र का जाप आपको 11 बार करना है और हर बार में फिर से मैं आपको याद दिला दियूं कि मंत्र का जाप करना है इस तरीका नाम लेना है और एक घुट जल पीना है तो 11 बार आपको ऐसा करना है ऐसा कर लेने से आप जिनको चाहते हैं वो हमेशा के लिए आपकी हो जा और आप इस दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हो इस वश्रीकरन को करके इस उपाय को करके आप उस तरी को अपने प्यार को पा सकते हैं अगर आप ऐसे ही उपाय जानना चाहते हैं और आप इन उपायों के बारे में और भी जानकारिया प्राप्त करना चाहते हैं तो जो न